दोस्तों ये है iQOO Neo 7 5G, Amazon के अंदर 30,000 में मिल रहा है। इस वीडियो के अंदर इसका फुल camera test करने वाला हूँ। इसके कैमरा रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट हो इस वीडियो के अंदर पूरा मैं सॉल्व कर दूंगा। अब ये है Rear Camera फोटो इंटरफेस, कुछ ऐसा दिखता है। लेफ्ट साइड पे सेटिंग्स macro का ऑप्शन दिया है और ये H D R, flash and Google lens. H D R का सिचुएशन है तो एच डी आर को ऑफ करके क्लिक करते हैं एंड एच डी आर को ऑन करके एक क्लिक करते हैं। ह्यूज डिफरेंस हमें H D R on and off के अंदर देखने को मिल रहा है डायनामिक रेंज में। और ये पे एक चीज आप देख सकते हैं, कोई अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन नहीं दिया है। वन एक्स एंड टू एक्स के बीच आप शिफ्ट तो कर सकते हैं, कोई अल्ट्रा वाइड लेंस ही यहाँ पे नहीं दिया है। और ये पे सेटिंग्स के अंदर क्लिक करने पर फर्स्ट ही आप रेशियो सिलेक्ट कर सकते हैं, फोर इस टू थ्री बेस्ट रहता है। थ्री सेकेंड फाइव सेकेंड का टाइमर लगा सकते हैं। फ्रेमिंग लाइनिंग के लिए ये चीज दिया है। लेवल आप ही कर सकते हैं, ये बहुत ही ज्यादा प्रोफेशनल चीज है, ऐसे लेवल कर सकते हैं किसी भी जगह पे। एस्टेब्लिशन के लिए एक्स्ट्रा ऑप्शन दिया है। इफेक्ट मास्क के लिए ये चीज दिया है। अगला वाटरमार्क, मोशन ऑटोफोकस, यहाँ पे आप चलते हुए फोटो को ले सकते हैं। एंड मोर सेटिंग्स के ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो shutter sound, location, mirror selfie, keep setting, motion autofocus, watermark, shutter, portrait framing, remove moles, enhance night sky, finish photo orientation promote. अभी इसके मैक्सिमम रेजोल्यूशन 64MP पे एक फोटो क्लिक करके मैं आपको दिखाता हूँ। ओवरऑल फोटो तो अच्छा खासा क्लियर देखने को मिल रहा है, बट 64MP पे जैसा क्लियरिटी मिलता है यहाँ पे उतना ज्यादा क्लियरिटी एंड कॉन्ट्रास्ट देखने को नहीं मिल रहा है। सैचुरेशन वाइब्रेंस को बिल्कुल इंक्रीज नहीं किया, एक रॉ टोन के आसपास रखने की कोशिश किया है। एंड मैक्सिमम अगर आप जूम करना चाहते हैं तो इतना जूम कर सकते, आसपास का इन्फॉर्मेशन बहुत ही ज्यादा लॉस हो रहा है। और ये रहा इसके फुल एग्जिट डेटा, 24.58 MB size हुआ है। अब ये इसके portrait mode, full portrait mode को आप देख सकते हैं। वीडियो के अंदर तो Portrait मोड नहीं दिया है, बट फोटो के अंदर कुछ ऐसा हमें लाइव Portrait देखने को मिलता है। फिल्टर एंड स्टाइल बहुत सारे कुछ हमें आईकू के बाकी हैंडसेट के अंदर भी देखने को मिलता है और इस हैंडसेट के अंदर भी दिया है अच्छा खासा फिल्टर। अपर्चर 2.0 पे बहुत ही अच्छा खासा ब्लर ये पे क्रिएट हो रहा है, तो देख सकते हो ओवरऑल लाइव ब्लर कुछ ऐसा मिलता है। अब नॉर्मल फोटो मोड के अंदर एआई मोड को ऑन करके क्लिक करते हैं, अभी एआई मोड को ऑफ करके क्लिक करते हैं तो दोनों के अंदर बिल्कुल ही उतना भी ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो AI mode on and off करने के बाद बिल्कुल ही फोटो को ये एनहेंस नहीं करता। बाकी फुल इंटरफेस में आपको दिखाई तो फर्स्ट ही मिलता है night, next portrait, photo, video, vlog mode and more के अंदर मिलता है slow mode, documents, pano, pro, dual view, 64MP, time lapse and sports mode.
Normal day light situation में फोटो स्लाइटली कम सैचुरेटेड लगता है, बट अच्छा खासा कलर आपके सामने हो तो वाइब्रेंस स्लाइटली इंक्रीज कर देता है। डायनामिक रेंज बहुत ही सही तरीके से मैनेज कर लेता है हर एक एचडीआर सिचुएशन में। बट नॉर्मली अगर आप इसके बैक कैमरा से फोटो खींचते हैं, Social Media रेडी फोटो आपको नहीं आएगा, यानी कि हर एक फोटो आपको थोड़ा सा पोस्ट प्रोडक्शन एडिट करने की जरूरत पड़ेगा। Portrait मोड में ब्लर तो बहुत ही अच्छी तरीके से डिटेक्ट कर लेता है, बट ये परफेक्ट तो मैं नहीं बोलूंगा, 90% के आसपास एक्यूरेसी है। Face and skin tone beautification बहुत ही ज्यादा बेकार है, जिसकी वजह से कोई भी फोटो खींचने के बाद उतना ज्यादा खूबसूरत आपको नहीं लगेगा उस फोटो के अंदर। बट कुछ जगह पे एआई मोड को अगर आप ऑन करके क्लिक करते हो कुछ ऐसा हमें रिजल्ट मिलता है।
अब ये इसके full camera interface, photo interface के अंदर कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे एच डी मोड दिया है, तो एच डी Portrait अगर आप लेना चाहते हैं यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे H D R auto mode पे दिया है। एंड सेटिंग्स के अंदर कुछ ऐसा हमें watermark, level, framing, ratio and timer देखने को मिलता है। एंड इस साइड पे फिल्टर दिया है, तो अलग अलग फिल्टर यहाँ पे आप ट्राई करके देख सकते हैं। बहुत ही अच्छा खासा फिल्टर हमें देखने को मिलता है। इससे अच्छा जो बैक कैमरा का फिल्टर दिया गया था वो बहुत ही बढ़िया है। तो नॉर्मल Front Camera के फोटो मोड के अंदर कुछ ऐसा ही हमें सेटिंग्स देखने को मिल जाता है। अगला साइड में ही Portrait मोड दिया है, तो Portrait मोड भी मैं आपको दिखाई, तो यहाँ पे भी सेम कुछ मिलता है। तो लड़कियों के लिए बहुत ही बढ़िया तरीका फोटो यहाँ से आप ले सकते हैं। तो ये सारे कुछ Social Media ready preset template use करके बहुत ही क्रिएटिव फोटोग्राफी आप कर सकते हैं। ये था क्लासिक। नेक्स्ट मिलता है शेडो। शेडो के अंदर भी इतने सारे कुछ मोड हमें देखने को मिलता है। और सबसे लास्ट दिया है फिल्टर। फिल्टर के अंदर नॉर्मल जो फिल्टर मिल गया था यही सब कुछ फिल्टर दिया है। तो ये काम आईकू बहुत सालों से ही कर रहा है। इसके Front Camera के अंदर जो ब्यूटिफिकेशन मोड वगैरह दिया जाता है, जो फिल्टर वगैरह दिया जाता है, ये बहुत ही ज्यादा एडवांस लेवल का होता है। एंड Front Camera का लाइव Portrait मोड ये आप देख लो, बहुत ही अच्छी तरीका लग रहा है। बट ऑब्वियसली लाइव है इसलिए आपको थोड़ा सा ब्लर डिटेक्शन में एरर देखने को मिल जाएगा। बट फोटो खींचने के बाद एक फोटो खींच के मैं आपको दिखाता हूँ, ब्लर डिटेक्शन के अंदर बहुत ही अच्छा खासा मिस्टेक किया है। तो बाल के अंदर कटआउट आप देख सकते हैं, बहुत ही बड़ी तरीका मिस्टेक किया है। एंड फोटो का फेस ब्यूटिफिकेशन भी उतना ज्यादा नहीं है।
नॉर्मल Front Camera से अगर आप फोटो खींचते हो बहुत ही ठीक ठाक फोटो आता है। किसी भी जगह पे over expose and blurry background ये नहीं किया। But as you notice face beautification बहुत ही ज्यादा बेकार है। तो फोटो खींचने के बाद आपको एडिट करने की जरूरत पड़ेगा। एआई ब्यूटिफिकेशन बहुत ही ज्यादा बुरा है इसका।
अब इसका macro मोड मैं आपको ट्राई करके दिखा दूँ। ये पे macro का सैंपल दिया है, तो सुपर macro अगर आप ऑन करते हैं आसपास का ब्लर इंटेंसिटी आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पे किसी भी सब्जेक्ट का अगर हम पास जाने की कोशिश करें, क्लियरिटी मुझे बहुत ही ज़्यादा बेकार लग रहा है और कलर कॉन्ट्रास्ट वाइब्रेंस भी बहुत ही अच्छा खासा डाल हो चुका है। यहाँ पे कुछ फोटो क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे macro मोड को ऑफ करके 2x पे एक फोटो क्लिक करते हैं। तो 2x पे या 1x पे जो प्रॉब्लम यहाँ पे हो रहा है, किसी भी सब्जेक्ट का बहुत ही ज़्यादा हम पास नहीं जा सकते, बहुत ही ज़्यादा दूर से ये फोटो कैप्चर करना पड़ रहा है। तो मैं जो सोच रहा था बिल्कुल ही वो नहीं होने वाला। 2x पे macro जैसा इफेक्ट अगर आप ले आना चाहते हैं तो ये था 2x का शॉर्ट, मैक्सिमम आप इतना जूम कर सकते हैं, बट आसपास का कलर भी यहाँ पे थोड़ा सा है तो देखने में थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। और ये है macro का सैंपल, कुछ ऐसा है। कलर वगैरह बहुत ही ज़्यादा बेकार है, ब्लैक एंड व्हाइट टीवी के जैसा आ रहा है, शार्पनेस भी उतना अच्छा खासा नहीं है। तो iQOO Neo 7 के macro मोड को यूज करके आप बिल्कुल ही काम वगैरह नहीं कर सकते। एंड ये रहा फुल एग्जिट डेटा, 1.15 MB साइज हुआ है। अब इसके अंदर Zoom Test करके मैं आपको दिखाता हूँ मैक्सिमम कितना जूम होता है। यहाँ पे तो 1x एंड 2x का शॉर्टकट दिया है एंड मैनुअल अगर हम जूम करते हैं तो मैक्सिमम 10x तक आप जा सकते हैं। यहाँ पे 10x के बाद क्वालिटी ऑब्वियसली बहुत ही ज़्यादा लॉस होता है। एंड आसपास का सीन अगर मैं आपको दिखाऊँ तो कुछ ऐसा हमें देखने को मिलता है, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लॉस हो रहा है। अब ये रहा iQOO Neo 7 के full video settings 1x and 2x के अंदर आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। कोई अल्ट्रा वाइड का ऑप्शन नहीं दिया है तो अल्ट्रा वाइड पे आप वीडियो भी रिकॉर्ड नहीं कर सकते। रेजोल्यूशन की बात करूँ तो मैक्सिमम 4K 60 FPS पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो देख सकते हैं 4K 60 FPS ये पे सपोर्ट करता है एंड 4K 60 FPS पे हमें अच्छा खासा स्मूथनेस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बाकी फुल HD 30 FPS 60 FPS सब कुछ यहाँ पे सपोर्ट कर रहा है। तो ये चीज देख के मुझे बहुत ही बढ़िया लग रहा है कि 4K 60 FPS का सपोर्ट हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है।
नाइट के लिए और एक मोड दिया है ऑटो सुपर नाइट, तो ये नाइट के लिए मैं अभी तक टेस्ट नहीं किया, तो एक बार टेस्ट करके मैं आपको रिजल्ट दिखा दूंगा। और साइड में ही स्टेबलाइजेशन के लिए दो मोड दिया है, अल्ट्रा एंड स्टैंडर्ड देखने को मिलता है। तो अल्ट्रा के अंदर बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेशन कंट्रोल होता है एंड स्टैंडर्ड के अंदर उससे थोड़ा सा कम। एंड इस साइड पे फिल्टर का कुछ ऑप्शन देखने को मिलता है जो फोटो मोड के अंदर भी था। एंड उसकी साइड में ब्यूटिफिकेशन के लिए एक फीचर दिया है, बट एक चीज़ अच्छा है, ब्यूटिफिकेशन वीडियो के अंदर अगर आप ऑन करते हो फुल एच डी थर्टी पे आप ले सकते हैं, बट बाकी हैंडसेट की तरह ये सेवन ट्वेंटी पी पे नहीं चला जाता। ब्यूटिफिकेशन अगर आप ऑन करते हो full H D thirty P S maximum रहता है। एंड टॉप लेफ्ट साइड पे जो सेटिंग्स का आइकॉन दिया है इसके अंदर ये सारे कुछ ऑप्शन मिलता है, frame level, stabilization and movie mode कुछ ऐसा है। और उसके बाद मोशन ऑटो डिटेक्शन का भी एक ऑटो एंड मैनुअल का ऑप्शन मिल जाता है। तो लाइव कोई भी सब्जेक्ट को अगर आप ट्रैक करके वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं वो भी इसके अंदर पॉसिबल है ये मोशन डिटेक्शन के माध्यम से। एंड इसके फ्रंट वीडियो के अंदर कोई भी रेजोल्यूशन एंड एफपीएस मेंशन नहीं किया है। नॉर्मली अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो कुछ ऐसा हमें क्वालिटी देखने को मिल रहा है। एंड एक चीज मुझे जो लाइव देखने को मिल रहा है, मुंह के साथ वीडियो अच्छे तरीके से सिंक नहीं हो रहा है, थोड़ा सा आगे पीछे जा रहा है, बाद में शायद हो जाएगा, बट लाइव कुछ ऐसा हमें देखने को मिल रहा है। Front Camera मुझे इसका बुरा नहीं लग रहा है, बट थोड़ा सा सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस का कमियां देखने को मिल रहा है। बट एक्चुअल जो कलर आउटपुट देखने को मिल रहा है टेन से फिफ्टीन थाउजेंड के आंसर के अंदर भी ऐसा ही हमें कलर आउटपुट देखने को मिलता है। तो थर्टी थाउजेंड के फोन के हिसाब से मैंने बिल्कुल ही एक्सपेक्ट नहीं किया था, कैमरा बम्प इतना ज़्यादा बड़ा है उस हिसाब से मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया था। एक्चुअली बहुत ही ज़्यादा बेकार तो नहीं है, बट एक्सपेक्टेशन स्लाइटली हाई था। एंड थोड़ा सा वॉक करके अगर मैं आपको दिखाऊँ तो ये देख लो, Front Camera ऑन करके अगर आप वॉक करते वाइब्रेशन कैसे मैनेजमेंट करता है, स्टेबलाइजेशन हमें कैसा देखने को मिलता है, अच्छा खासा वाइब्रेशन यहाँ पे हो रहा है। स्टेबलाइजेशन अलग से ऑन करने का आपको कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। और भाई अगर आप चाहते हैं इसके ब्लर मोड को ऑन करना फ्रंट या बैक कैमरे के अंदर, बोके वीडियो ब्लर वीडियो अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं आईफोन या वन प्लस की तरह, बिल्कुल इसके अंदर पॉसिबल नहीं है। कोई भी ब्लर मोड, Portrait मोड हमें वीडियो के अंदर देखने को नहीं मिलता। और एक चीज बहुत ही बुरा लग रहा है, शेडो एरिया पे आप देख सकते हैं कितना ज्यादा ये डार्क कर दिया। तो ये अच्छा खासा लाइटिंग का प्रॉब्लम हमें iQOO Neo 7 के अंदर देखने को मिल रहा है हर एक सिचुएशन पे। अब ये जो वीडियो है फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बट स्टेबलाइजेशन अगर आप ऑन ना करके नॉर्मली ऐसा अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करते, थोड़ा सा वॉक करके मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही ज़्यादा ये वाइब्रेट करता है। तो स्टेबलाइजेशन आपको इसलिए ही दिया गया है ताकि थोड़ा सा आपको स्मूथ वीडियो मिल जाए। तो देख सकते हैं कितना ज़्यादा शार्पनेस हमें अच्छा खासा देखने को मिल रहा है आसपास। इस तरीका बजट रेंज में बाकी फोन के अंदर फोर के थर्टी एफ पी एस मैक्सिमम दिया जाता है, बट आईक्यू ने सच में ये बहुत ही बढ़िया किया, फोर के सिक्सटी एफ पी एस दिया है। Night Mode से फोटो खींचने के बाद सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस को बहुत ही अच्छी तरीके से ये बैलेंस करता है एंड किसी भी जगह पे ओवर एक्सपोज नहीं किया। नाइट कैमरा ऑप्टिमाइजेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है एंड ठीक ठाक लाइटिंग कंडीशन अगर आपके पास हो तो कुछ ऐसा फोटो आप निकाल सकते हैं। अल्ट्रावाइड तो इसके अंदर नहीं दिया है तो अल्ट्रावाइड का सैंपल भी मैं आपको नहीं दिखा पाया, but one X and two X के बीच डिफरेंस आप देख सकते हैं, टेक्स्ट वगैरह बहुत ही ज़्यादा क्लियर है।